आप सभी प्रिय दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है इस नए वीडियो में। आज हम चर्चा करेंगे आस्क योर क्वेश्चन सीरीज का क्वेश्चन नंबर 36। क्वेश्चन है मोहम्मद अली खान जी का। He has bought 25 worth at price of 48। Birla tyre के शेयर की बात कर रहे हैं। उन्होंने दूसरा मैसेज भी किया था जिसमें बताया था Birla Tyre के शेयर की बात कर रहे हैं। क्या इसको होल्ड करें कि सेल करें? तो हम इनका क्वेश्चन इसलिए लेते हैं, Birla Tyre का फ्यूचर प्रोस्पेक्ट्स क्या लग रहा है, आगे आने वाले समय में क्या इसको बाय करके रखना चाहिए, इनको होल्ड करना चाहिए कि यहाँ पर इनको एग्जिट कर लेना चाहिए। अभी देखते हैं इसका प्राइस और बताएँगे अपनी सलाह के हिसाब से क्या बेस्ट स्ट्रेटजी रहेगी मोहम्मद अली खान जी को। तो मोहम्मद जी, सबसे पहले बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमसे प्रश्न पूछा और हम उम्मीद करते हैं हम आपके दोनों तरह से इसको आंसर करने की कोशिश करेंगे। आगे की आपकी रणनीति क्या होनी चाहिए और Birla Tyre के एज अ Fundamental Analysis भी, ताकि आपको समझ में आएगा कि आगे आपको क्या डिसीजन लेना है इस पर्टिकुलर स्टॉक में। आइए चलकर शुरुआत करते हैं हम सबसे पहले इसके चार्ट से। तो अगर इसका चार्ट देखा जाए, लॉन्ग टर्म के व्यू में देखा जाएगा तो एक पेनी स्टॉक था, तीन रुपए चार रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा था और वहाँ से चलकर ये सीधा हाई बनाया इसने 53 रुपीस का, जो कि एक काफी कमेंडेबल रन है उसका अगर देखा जाए तो। पर उसके बाद में इसने काफी फॉल डाउन किया है और फॉल डाउन करने के बाद में जो एक बार इसने बेस बनाया है वो ऐसा लग रहा है कि सत्रह रुपए साठ पैसे का टेक्निकल चार्ट पर ये एक अच्छा बेस बन चुका है। यहाँ पर कैसे कह रहे हैं, आइए समझाते हैं जरा, देखिए इस बात को। तो अगर हम यहाँ पे इस रेंज को देखेंगे तो आपको क्लियर कट पता लगेगा कि इस रेंज के ड्यूरेशन में इसने काफी टाइम स्पेंड कर दिया है। अब यहाँ पर ना तो ज्यादा गिर रहा है और ना ज्यादा उठ रहा है। तो करीब करीब इसने ढाई महीना तीन महीना मान के चलिए, जुलाई से लेकर अक्टूबर शुरू हो गया आपका, तो तीन महीने के आसपास इसने टाइम स्पेंड किया है, जो कि एक बहुत अच्छा कंसोलिडेशन रेंज है, टाइम जोन है। और ये बात भी नोटिस कीजिए कि यहीं पे रेंज में इसने वॉल्यूम के साथ कंटिन्यूअस ट्रेडिंग भी शुरू की है। तो ये एक कह सकते हैं कि एक बेस बन गया है जहाँ से हो सकता है आगे आने वाले टाइम के लिए ये एक अच्छा रुख दिखाए ऊपर के लिए। तो जरा आप इनकी पोजीशन को देखते हैं, इनकी पोजीशन कैसे है मोहम्मद अली जी की। तो अगर इनकी अप्रोक्सीमेट कैलकुलेशन की जाए तो इनके पास करीब करीब मान के चलिए 520 शेयर हैं Birla Tyre के, जो उन्होंने 48 रुपए पर खरीदे हुए हैं। और अगर इनकी बात करें लॉस अभी, तो 520 मल्टीप्लाइड बाय 48 सबट्रैक्टेड 21, 21 अभी इसका करंट मार्केट प्राइस है, 48 इनका कॉस्ट प्राइस है। तो इनका अभी लॉस जो है वो करीब करीब चौदह हजार रुपए का है, जो कि काफी सिग्निफिकेंट लॉस कह सकते हैं इसको। देखिए पच्चीस हजार के नुकसान से नुकसान होके अभी उनकी कीमत करीब करीब यहाँ पर देखें तो चौदह हजार का नुकसान हो गया है, तो करीब ग्यारह हजार के आसपास इनका कॉस्ट रह गई है अभी यहाँ पर। तो सबसे पहले हम आपसे प्रश्न पूछना चाहते हैं मोहम्मद जी, अगर इसका आंसर हम दो तरह से करेंगे। अगर आपका पोर्टफोलियो में पाँच परसेंट से कम अलोकेशन है इसकी, ये पेनी स्टॉक है, आपको ध्यान रखना है, जब आप पेनी स्टॉक खरीदते हैं तो आपको दो चीजें की ध्यान रखनी होती है। नंबर वन, आप सिर्फ एक पेनी स्टॉक में मत इन्वेस्ट कीजिए, आपको कम से कम तीन या चार पेनी स्टॉक में इन्वेस्ट करना है, ताकि आपको अगर एक स्टॉक भी नेगेटिव चले, बाकी और स्टॉक उसको पॉजिटिव रिस्पॉन्स देके एवरेज आपका आउट अच्छा रिटर्न हो जाता है। तो और दूसरी चीज कि आपको हमेशा पाँच परसेंट से कम ही इन्वेस्टमेंट करनी है एक पर्टिकुलर स्टॉक में। तो अज्यूम कर रहे हैं कि आप इसमें थोड़ा और इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, तो ये एक बहुत अच्छी रेंज है जहाँ पर आप इसको खरीद सकते हैं अब आगे आने वाले टाइम के लिए, ताकि आपकी एवरेज कॉस्ट कम हो जाए। क्योंकि अभी के हिसाब से अगर आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इसका प्राइस 50 के ऊपर चला जाएगा तो थोड़ा सा डिफिकल्ट टास्क रहेगा इसके लिए, अपहिल टास्क रहेगा, काफी रेजिस्टेंस मिलेगा ऊपर जाते हुए, सप्लाई बहुत ज्यादा रहेगी। तो अगर किसी तरह से आपका एवरेज कॉस्ट कम आ जाता है तो उस टाइम पे फिर आपको प्रॉफिट मिल जाएगा आगे आने वाले टाइम में और आपकी एग्जिट आसान हो जाएगी। तो हमारी सलाह ये रहेगी कि आपको सबसे पहले अपना देखिए पोर्टफोलियो में पांच परसेंट से कम है तो आप इसमें थोड़ी सी क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं। करंट मार्केट प्राइस पे बीस रुपए के आसपास आप इसमें और क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं। अगर दस हजार रुपए आप और इन्वेस्ट कर सकते हैं इसमें तो आपकी क्वांटिटी डबल हो जाएगी इसमें, और आपका प्राइस जो है वो गिरकर करीब करीब यहाँ से अगर एवरेज निकाल के भी देखेंगे तो तीस और बत्तीस के आसपास आपका एवरेज आ जाएगा, जहाँ से आपको प्रॉफिट होने की ज्यादा चांसेस है कंपेयर टू 48 के लेवल पर अगर आप रहेंगे। तो ये हमारी आपको पहले तो एडवाइस रहेगी शॉर्ट टर्म के लिए कि आप इसमें थोड़ा सा एवरेज आउट कीजिए और उसके बाद में आप ऊपर लेवल पर उसको फिर एग्जिट कर सकते हैं। लेवल क्या होंगे वो सब डिस्कस करते हैं। टेक्निकल चार्ट देखा जाए तो एक बार इसने तेईस का लेवल निकाला सुपर ट्रेंड के बेसिस पर, तो ये फिर ऊपर जाने की अच्छी कोशिश करेगा, जो कि एक अच्छा साइन है इसका। यहाँ पर सुपर ट्रेंड थोड़ा सा स्टडी हो रहा है पिछले सात आठ दिनों से। अब अगर निफ्टी की बात की जाए, निफ्टी का कारोबार थर्सडे को बहुत अच्छा रहा, पॉजिटिव व्यू बना के रखा 1.5% के आसपास, तो इसके चलते हुए आगे हो सकता है आगे मोमेंटम कंटिन्यू रखे। अब बिरला टायर के अगर आप बेसिक Fundamental देखें तो उनके मोटरसाइकिल का टायर उनका सबसे ज्यादा रेवेन्यू जनरेटेड है बाइक मोटरसाइकिल के रेफरेंस में अगर बात करें, और प्लेटिना रेंज जो उनकी हैवी ड्यूटी वाली है वो भी अच्छा काम करती है, और काला पत्थर एक इनके तीन डिफरेंट डिफरेंट सेगमेंट है। तो जैसा आपको पता है कि इनकी मार्केट कैपिटलाइजेशन बहुत ही स्मॉल है, 500 करोड़ के आसपास से भी कम है, तो ये स्मॉल कैप कंपनी मानी जाएगी। पांच परसेंट से ज्यादा बिल्कुल इन्वेस्ट मत कीजिएगा इसमें। और कोविड का इंपैक्ट थोड़ा सा नेगेटिव है क्योंकि कार्स, बाइक्स सब सेल्स बंद हो गई हैं, कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज बंद हो गई हैं, तो उसकी वजह से इनकी डिमांड भी ऑलमोस्ट कम हो गई है, तो एक नेगेटिव इंपैक्ट है। पर जैसे जैसे इकोनॉमी एक्टिविटी पिकअप होंगी तो ये आगे चलकर पॉजिटिव रहेगा। एक चीज इन कंपनी की अच्छी है कि ये काफी इनोवेशन करती है अपनी कंपनी का, अपने कंपनी में, और उसमें इसको काफी प्रॉफिट रहता है, क्योंकि जब एक प्रोडक्ट निकल जाता है, जैसे काला पत्थर इनका प्रोडक्ट निकला हुआ है, वो काफी प्रॉफिटेबल है उनको सेगमेंट में। पर इनके पास जो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है उसमें भी थोड़ा सा इनका, क्योंकि जो प्रॉफिटेबल यूनिट थी उन्होंने वो बेच दी थी, क्योंकि डेप्थ के ऊपर इनके पास ज्यादा चैलेंजेस थे। तो इसी वजह से इस स्टॉक को आपको ये लेवल देखने का मिल रहा है। तो बाय करना चाहिए कि सेल करना चाहिए, हम बता रहे हैं इनका। अभी आप यहाँ पर इनको होल्ड कर सकते हैं और अगर पॉसिबल है तो इसको एक्यूमुलेट कर लीजिए मोर, ताकि आपको आगे आने वाले टाइम के लिए एडवांटेज मिल सके। अब अगर मैकडी कर देखें तो मैकडी यहाँ पर न्यूट्रल जोन जोन चल रहा है अभी, हो सकता है जब ये ऊपर चलने की कोशिश करेगा तो ऊपर जाएगा। हाई लो बैंड के बेसिस पर भी इसने अभी एक स्टेबल एरिया बनाना शुरू कर दिया है, नीचे जाएगा यहाँ से फिर ऊपर जाने की कोशिश करेगा, तो एक स्टेबल एरिया कह सकते हैं अब इसको यहाँ पर ही बन चुका है। दोस्तों हमारे चैनल का प्राइमरी ऑब्जेक्टिव आपको स्टॉक मार्केट के बारे में एजुकेशन प्रोवाइड करना है, उसके लिए हमने वेरियस वीडियोस बनाए हुए हैं, तो आप अपनी मर्जी से जो आपको वीडियो अच्छा लगे आप देख सकते हैं। अगर अभी तक आपने ये वीडियो नहीं देखा है तो आपसे एक रिक्वेस्ट जरूर करेंगे, हमने हिंदी और इंग्लिश दोनों में इस वीडियो को रिकॉर्ड किया है, seven mistakes to avoid in market. ये हमारे रियल लाइफ एक्सपीरियंस, हमारे और हमारे फादर की रियल लाइफ एक्सपीरियंस से है, आप इसको देखिएगा तो होपफुली आपको हेल्प मिलेगी आगे आने वाले टाइम के लिए। अब अगर देखें आगे एलिगेटर इंडिकेटर के बेसिस पर भी अभी इसने शॉर्ट टर्म के लिए ग्रीन के ऊपर बनाना शुरू किया है। आप देखेंगे यहाँ पे जूम आउट जूम इन करते हैं तो देखिए ग्रीन के ऊपर आने की कोशिश की है, जो कि एक अच्छा साइन है आगे आने वाले टाइम के लिए। यहाँ पर ये प्रॉफिटेबल पोजीशन बना सकता है आपकी, अगर आपका एवरेज प्राइस थोड़ा सा कम हो जाएगा। वैल्यूएशन की बात की जाए तो वैल्यूएशन थोड़ी सी 48 के आसपास इसकी अच्छी वैल्यूएशन नहीं थी, पर अभी यहाँ पर जो स्टेबल जोन आ गया है 15 से 20 के बीच में बहुत अच्छी वैल्यूएशन है। यहाँ पर आप अभी प्राइस थोड़ा सा एक्यूमुलेट कर सकते हैं अगर चाहे तो। प्लीज कंसल्ट फाइनेंशियल एडवाइजर। और आई होप मोहम्मद जी मैंने आपका दो पहला क्वेश्चन तो आंसर कर दिया है कि इसको अभी आप बेचिए नहीं, आपका लॉस बहुत ज्यादा है। आप अगर पॉसिबल है तो इसमें और क्वांटिटी ऐड कीजिए ताकि आपका एवरेज कॉस्ट कम हो जाए। 30 के आसपास आप एवरेज कॉस्ट लिए, 30-32 के आसपास, तो आपके लिए अच्छा रहेगा, पर 5% का आपको कैप का ध्यान रखना है आपके लिमिट के लिए। लॉन्ग टर्म के लिए अगर बात की जाए अब स्टॉक में, तो लॉन्ग टर्म में अगर कोई फ्रेश एंट्री करना चाहता है तो उसकी हम बात करेंगे अब यहाँ पर कि अगर कोई फ्रेश एंट्री करना चाहता है इसमें तो उसके लिए क्या व्यू बनेगा। तो देखिए one of our favourite indicator है बुलिंजर बैंड, जिसके थ्रू आप बता सकते हैं कि वॉलेटिलिटी कितनी ज्यादा है और क्या हो सकता है आगे। तो अभी कुछ टाइम के लिए अगर पूरा सितंबर मंथ देखें तो इसने ज्यादातर टाइम नीचे की तरफ इसका स्पेंड किया है। अब उम्मीद यह है कि अगर ये 21 लेवल को क्रॉस करके ऊपर चलना शुरू करेगा तो यहाँ से ये अपवर्ड मूवमेंट शुरू कर सकता है, क्योंकि काफी टाइम इसने कंसोलिडेट कर लिया है यहाँ पर। तो आप अगर नई एंट्री करना चाहते हैं इसमें तो ये एक अच्छा मौका है आपको इस का एंट्री करने के लिए। कहां पे एंट्री करना है ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और ध्यान रखिए दोस्तों क्योंकि ये एक पेनी स्टॉक है तो 5% से ज्यादा आप इसमें पोर्टफोलियो में इन्वेस्ट मत कीजिएगा। तो अगर पहला लेवल आपको हम बताएं तो करीब करीब बीस रुपए पचास पैसे के आसपास आपका पहला लेवल हो जाना चाहिए जहां पर आपको एंट्री करनी है इसकी।
दूसरा लेवल जो इसका सपोर्ट लेवल है काफी अच्छा, वो सत्रह रुपए अस्सी पैसे के आसपास, अट्ठारह रुपए के आसपास आपको दूसरा लेवल पे एंट्री करनी है। और जो लास्ट लेवल है आपको मिल सकता है तो अच्छी बात है, नहीं मिले तो हम कुछ कह नहीं सकते उसके बारे में, ज्यादा चांस नहीं मिलेगा, पंद्रह रुपए के आसपास। तो I repeat it in English one time for everybody. Please purchase if you are willing to buy Birla Tyre for any particular reason, then you can buy in three staggered manner. Divide your cost into three equal part. First part buy at 20 rupees 30 paisa, second part buy at 18 rupees, and the last part buy at 15 rupees. You may not get 15 rupees price, which is absolutely fine. That way at least your funds are available in case it falls down. और अगर आप इसका लॉन्ग टर्म का टारगेट देखेंगे तो हम तीन साल का इसका टारगेट बताएंगे आपको। तीन साल के टारगेट के लिए आपको प्राइस शायद 60 के आसपास मिलना चाहिए। इसमें हो सकता है आपको लगे कि इतना तो अभी पिछले तीन महीने पहले ही चला गया था, हम 60 क्यों बोल रहे हैं? हम इसकी बेस्ड ऑन वैल्यूएशन और फर्दर फ्यूचर ग्रोथ के बेसिस पर जो इसका स्टेबल प्राइस है वो बोल रहे हैं। अगर ये जल्दी टाइम पे आ जाता है बहुत अच्छी बात है, हम उसको मना नहीं कर रहे हैं, पर हमारे कुछ प्रिंसिपल है जिसके थ्रू हमने इसको कैलकुलेट किया है, उसके बेसिस पर इसका तीन साल का टारगेट साठ रुपए के आसपास है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगेगा तो एक बार लाइक बटन प्लीज जरूर दबाना, और इसका टारगेट जैसा हमने बताया आपको तीन साल में इसका टारगेट साठ रुपए का हो जाना चाहिए। दोस्तों मैं आशा करता हूं आपके यहाँ पर क्वेश्चंस का आंसर सही तरह किया जा रहा है। अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा कैसा आपको लगा हमारा वीडियो। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।